ब्रॉकली तो आपने कई तरह से खाई होगी पर आज हम बनाएंगे एकदम नए तरीके से ब्रॉकली पराठा पराठा बहुत जादा टेस्टी बनता है ये बच्चों से लेकर बड़ो तक सभी को बहुत पसंद आता है तो चलिए बनाना शुरू करते हैं यहाँ पर मैंने 500 ग्रॉकली ली है ब्रॉकली को रफली चॉप कर लिया है अब हम इसे मिक्सर के जार में डालेंगे और इसे पल्स मोड पर पीस कर त्यार कर लेंगे लीजिए मैंने ब्रॉकली को पीस कर त्यार कर लिया है ब्रॉकली को हम इस तरह से हलका सा मोटा पीसेंगे इसका fine paste नहीं बनाएंगे अब हम broccoli में आधा चमश नमक डालेंगे और इसे अच्छे से mix करके 5 मिनट तक rest करने देंगे 5 मिनट के बाद अब broccoli ने पानी छोड़ दिया है हम हातों से निजोडते हुए जितना हो सके उतना पानी निकाल लेंगे इस तरह पानी निकालने से moisture कम हो जाएगा और पराठा बेलते समय फटेगा नहीं लीजे मैंने सारी broccoli से extra पानी निकाल लिया है broccoli से निकला हुआ पानी काफी postic है इसका इस्तिमाल हम आगे करेंगे अब मैंने यहां दो कप गेहूं का आटा लिया है इसमें आधा चमच नमक और एक चमच घी डालेंगे घी डालने से पराठा की उपर की layer एकदम खस्ता और करारी बनेगी अब इसमें निकाला हुआ broccoli का पानी डालेंगे इसे मैंने चान कर इस्तिमाल किया है अब आटा गुनना शुरू करेंगे जरूरत के अनुसार इसमें पानी डालेंगे और एकदम soft आटा गुन कर त्यार करेंगे देखिए मैंने soft आटा गुन कर त्यार कर लिया है अब हम हातों पर थोड़ा थोड़ा पानी लगाते हुए इसे 2 मिनट तक अच्छे से मसल लेंगे इससे आटे में लचीला पनाएगा और पराठे बेलते समय फटेंगे नहीं अब हम आटा को 10 मिनट तक रेस्ट करने देंगे तब तक हम stuffing बना कर त्यार कर लेंगे यहाँ पर मैंने 2 उबले आलू लिये हैं इन्हें अच्छे से कद्दुकस कर लेंगे लीजे आलू को हमने कद्दुकस कर लिया है अब इसमें आधा चमच जीरा एक चोथाई चमच लाल मिर्च, एक चमच धनिया पाउडर, आधा चमच हल्दी पाउडर, आधा चमच गरम मसाला, एक चमच अमचूर पाउडर, दो चुटकी हींग, एक चोथाई चमच शककर, आधा चमच नमक, एक चमच बारिक कटा अधरक, एक चमच बारिक कटा लहस दो कटकी हरी मिर्च, एक बारी कटा प्याज, काफी सारा हरा धनिया और पिसी हुए ब्रॉकली डाल कर इन सभी को अच्छे से मिक्स करेंगे और स्टफिंग बनकर त्यार है अब आटा को रेस्ट करते हुए 10 मिनट हो चुके हैं अब इससे एक मीडियम साइस की लोई तोड़ेंगे अब इससे सुखे आटे में लपेट कर इस तरह से हातों पर घुमाते हुए बढ़ा कर लेंगे आप चाहें तो इसे बेल कर भी बढ़ा कर सकते हैं अब इसमें अच्छे से स्टफिंग भरेंगे मैं यहाँ पर दो चम्मच स्टफिंग लेकर भर रही हूँ अब इस तरह इसे हातों पर घुमाते हुए और स्टफिंग को अंदर दबाते हुए इसे अच्छे से सील करेंगे अब एक्स्ट्र आटे को कट करके अलग कर देंगे और सील की भाग को नीचे की ओर करके इसे 20 से दबाते हुए बढ़ा कर लेंगे आप इस तरह से सूखे आटे पर रखकर इसे दबाते हुए बढ़ा कर लीजे ताकि ये हाथों पर चिपके नहीं और स्टफिंग सभी और अच्छे से फैल जाए अब इसे बेल कर बढ़ा कर लेंगे पराठा बेलते समय हम इसे बीज से ना बेलते हुए किनारों की और से बेल लेंगे इसे पराठा फटेगा नहीं यहाँ पराठा जितना लचीला और सौफ्ट होगा पराठे उतने ही अच्छे बनेंगे और बेलते समय बिल्कुल नहीं लगा देंगे अब इसे वापस से पलट कर दूसरे साइट पर भी एक चमज घी या ओईल लगा देंगे अब पराठा को इस तरह से दबाते हुए मीडियम फ्लेम पर सेक लेंगे ताकि पराठा अच्छे से करारा हो जाए देखिए अब पराठा दोनों ही साइट से अच्छे स और पोस्टिक है अब अगर आपको यह रेसेपी पसंद आई हूँ तो वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले